लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें सोना डिपार्टमेंट स्टोर बंबई के हम शुक्र गुजार हैं जिन्होंने अपने स्टोर में इस फिल्म की शूटिंग करने की इजाज़त दी लेकिन इस कहानी के तमाम करदार फर्जी हैं और सोना स्टोर के मैनेजमेंट से किसी भी करदार का कोई तालुक नहीं पार्टमेंट नोइस नाइग और दाग। मिस्टर मर्मा अब यही पुलीस से ख़बर आई है कि उस आदमी का ध्यान रखो जिसके हाथ में निलमी के मूठी हो और रंगून के पिक्चर पोसकार्ड हो क्या? कार यार क्या अपार्ण यहाँ क्या प्याँ क्या व्याँ कि अहुचर आप मेंड़ों और झाल, परे खुआती हमें प्रॉबार्ण जाए पुझा है, आप अज़ू। यह मेरे पिक्चर पोस्कार्स है, पुलिस खाम का मुझसे छीन रहना चाहती है, आप थोड़ी दिर के लिए छुपा लीजिए, मैं बात में ले लोगा आपने अभी किसी आदमें कुछ यहां से भागते हो देखा? आदमी? नहीं इन जोबड़ों की तलाशी लो आपने आपने लोगा आपने वा आपने यह जँबड़ा आपने जापने अनल आपने बापने हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है कि अ गया गूर दो टो था न आप गूआ है ड कि अ जुट चसे न आगा है शो लो लोग उग में पकाट्रावूटाइजाज जो भर गुट रजड़ मैंड़ी कि रिए कि अज़िए इज़ है जा और खेंड़ूज डड़ लोगहाँ अचाल कि इंड़ुछा भी पुल्स आग कर दो कह कर दोती है ब ग्रहकर पसक्राण दो il दो एक already, खुझा जड़ीय कि अनाई कि अंचे अ है। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो Gob कर दो कर दो सुबा से लेटे लेटे तंग आ गए थी बीटी डॉक्टर नो पार करने को माना किया था ना ये डॉक्टर लोग तो यो ही दराज रहते हैं कुछे कुछ नहीं हुआ काम बना बीटी नहीं मा तू तो यो ही जिल्ग करती रहती ये कम क्या बुरा है बीटी दो वक्री रोठी तो मिल जाती है सुबह से शोंप्र करो तो 2.5 रुपे बिल जाती है अगर टोक्रिया ही बनानी थी तो मुझे पढ़ाया क्यो थीising बखली अँसा नहीं सूचते अगर तेरे बाबु जी होती है तो के तुझे ना पढ़ा दे, मैं तुझे पढ़ा सके, और कौन सा सुख लिया है मैंने तुझे, ना अच्छा पहनाया, ना अच्छा खिलाया, अगर तेरे बाबुची होते, तो आज हमारी ये हालत न हो, मा, मुझे माफ कर देना बेटी, ऐसा न कहो मा, मेरे जिस्म का रू अम्रूम तेरा शुकर गजार है, मेरे हर सांस पे तेरा अहसान है, मगर मैं तेरे लिए कुछ भी न कर पाई, मा, कुछ भी नहीं, तुम्हें ये चिंता न कर, मैं बिल्कुल ठीक हो बेटी, बिल्कुल ठीक हो, जा, जा कुखाना का लिए, जा जीता, ये तुम्हारी चिठी, डाकिया गलती से हमारी खोली में छोड़ गया था, कैसी तबियत है माजी, ठीक हो बेटी, इंटर्व्यू के लिए बुलाया है, भगवान करे तुझे नौकरी मिल जाए, मा, मा, अगर मुझे नौकरी मिल गई, तो मैं तेरे लिए इंजेक् जीती, जीती, जीती! बील्टिफिल, बील्टिफिल, आख, गुर्ड, वेरी गुर्ट, आपकी टाइटिंग में तो कोई मिस्केक नहीं है, और अगर अच्छी सेक्षरी के लिए अच्छी परसूरीटी का होना, अच्छा मिजाग होना, अच्छा तब ही होना बस जरूरी है, बागी चक्क्र तो वेरी अच्छी परसूर, गुल्ट भी परसूरी, मज़ना बस शार्वर, बील्टिफिल, रखक्र तना है, कोई में न भी कोई दिना बीले कर Auswाण, गुड़, आख, उ disagree, जो अणने में में वल्यूर, परिले नहीं, तो में फाल्विईल, 156 001 75 001,000 अच्छा नहीने के दिय यहां आपको सवापती का एद्रस पढ़ना है एद्रस ट्यार किया तुमने? यह सर्स, मैं दिला देती है यह और्पनेश का फंक्षन फिर से आ गया? अभी अभी तो मैंने ने चंदा दिया है, कुछ दिनी तो हुए जी नहीं, वो लास्टियर था आप यहां हर सल दस्तना रुपे देती है आज सरी ठीक है यतीमों की मदद करनी चाहिए एद्रस लेओ ये ग्राच्वन सर् मिस रिटा महरा ये सर्थ बीए पास हो तुम? जी गुड तुम्हे पहले 400 रुपे महिना में लेगा तुम मेरी सेटीर की एसिस्टिंट होगी लेकिन एक बात याद रखो ये मानदारी और वफादारी हमारे फर्म का उसूल है और यही तवक्व मुझे तुम से मैं आपको शिकार का मौका नहीं दोगी वेरी गुड जा सकती थेंके साथ कल से तो खासी रुकती है नहीं सारी रात नहीं सो सकी मिक्सचर पी थी? जी एक खुराक बाकी है खत्म होने पर और ले आईए अच्छा माजी मैं चलू जरा इदर आईए कले ने हस्पिताल ले जाना पड़ेगा हस्पिताल? क्यों क्या बात है? पहने घबराने की कोई बात नहीं एक्सरे लेना पड़ेगा एक्सरे? हाँ यह बहुत जरूरी है मैं डॉक्टर मेता के नाम चिछी लिख दूगा अच्छा है अच्छा मैं चलता हूँ रिता रिता क्या मुझे हस्पिताल जाना पड़ेगा? तो आंखों से ओजर हो जाएगी मैं जिन्दा नहीं रैसा को ऐसा मत बोला मा ऐसा मत बोला माजी आराम कीजी डॉक्टर में तो सिर्फ एक्सरे के लिए कहा है एक्सरे के लिए भी तो पैसों की जरूरत होती है अभी विचारी की नहीं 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 नौप करी लगी है तो दिल छोटा न कर्मा सब ठीक हो जाएगा सर येस मैं कहना चाहती थी मेरे मतलब है मेरी मा बिमार है बहुत बिमार है अगर आप मुझे थोड़ा आद्वांस दे सकें मिस्स रीटर हमारे फर्म के रूल्स और रेगुलेशन भहुत स्टिक्ट है हर महने की पहली तारीख तुम्हारी तंखा तुम्हारी टेबल पर पहुंच जाएगी पर नो एडवांस सर राजपल का फोन राज कहां हो तुम बेटा मैंने तुम्हें कई बार कहाए कि मुझे तुम्हारा घर से बाहर रहना बिलकुल पसंद नहीं दो रातों से तुम घर वापस नहीं आए कहां हो तु कामाईकर लोट से बोल रहा हूं निसार मर्चंट की यहां से डैड डैड मैं जरा उलजन में फस गया हूं डैड लग साथ नहीं दे रही है लगातार हारता तला जा रहा हूं अब आप ही बताईए ताश में हारे हुए पैसे दिये बगर घर कैसे आ सकता हूं और डैड सोचिये लोग क्या कहेंगे सेट सोहनलाल का बेटा वैसे तो बहुत नाम रोशन कर रहा है अपने बाप का अभी पिछले हपते ही 25,000 रुपय हार चुके हो रेस में और आज पाश में मैं पुछता हूं ऐसे कैसे चलेगा I'm sorry डैड कितने रुपय चाहिए 12,000 डैड मैं आपको बहुत तुक पहुंचाता हूं न Oh come on, पगला कहीं का मुझे तुमसे केंटे दुफ पहुंचेगा बेटा Thank you dad, you're a darling Okay, okay Miss Pereira ये चेक कैश्करा के राज को पैसे बिजवा जो लेकिन बैस बन कुचका सर कोई बात नहीं मैं मैंनेजर को फूं किये देता हूं राज को रुपय मिल जाने चाहिए वर्दाव आज दीन हर वापस नहीं आएगा लो सोडे के बगर विस्की ऐसी लागे सेड़ जी जैसे बिना टसमे के बूट और बिना टाई के सूट विस्की साली पानी में पीओ तो अपन को ऐसा लगे जैसे बिल के साथ कोई 7% सेड़ टाक्स जोड दिया हूं मैं तो जानो सेड़ जी आज कल धंदों में धरों क्या छे कमाई तो नाम की होवे है खाली इधर उधर से जो बचा लो बच जाए सेड़ जी आप बिलकुल ठी कहते हो बिना इन चक्रों के दुनिया के चक्र चले नहीं सकता आप तो जानते हैं सेड़ जी मेरी फर्म का असूल क्वालिटी है जाननलकै अर्डर पर 4 लाक का माल यि Carne को सप्लाई करें जानू सूअ अपण भी धंदा चाहे कम करू अपान करता हू तो टॉप क्वालिटी की हाँ अपन को धंदे में खोट गर्मियों में कोट और बिना लिपस्टिक कोट बिलकुल पसंदेग ते मुंशी जी तम्हें तो जानो इस बार मेरी सेक्रेटरी मेरे संग नहीं आई तम्हें कल एक बार कोई स्टेनो तो दो एक घंडे के लिए भेज़ दो जरूरी काम छे तेड मुरली दरजी आपके प्राइवेट काम की फिगर आप सो ज्यादा आमको है जब आईए नहीं आईशी से टेनो भेज़ दूगा कि उसकी स्पीड आपकर नहीं पाएगे यहाँ कोई नहीं पकड़ेगा अवर सेलेट को कोई नहीं पकड़ेगा चाहे पवंद उत हो चाहे त्वरी नहीं आवे तू आके तुम आफिस आने वाले थे मैं तो प्रिकल फूल गया मैं कल सुब आपके साथ चलूगा अचा मैं जरा थेरो थेरो इन से में लो इनका हमारे फर्म के साथ बहुत सा कारोबार है सेट मुर्ली धर ये मेरा बेटा राज अचा देट मुझे जरा उपर जागे मैं स्टड़ी करूँगा सेट मुर्ली धर हमारे बड़े पुराने ग्राथ हैं सुरद की नहायती माज़दार असामी है होटल शिराज में ठहरे हैं नमलूम क्या हुजाए अपके वो अपने सेक्टरी को नहीं लाए तू यो करना रेता शाम को साथ बजे तो मुंखे हैं छले जाना शाम के साथ बजे हाँ आज से तुम्हारे बिगुट नहीं के साथ रहे away लेकिन लेकिन लेकिन- हुझ मुझन तुम्हारे लिए यह nasi चुनारे की नवाका आगे अगर तुमने सेर जी को खुश कर लिया, तो मैं ऐसा चक्कर जलांगा, किसी महीने तुमारी तुमारी तरह की हो जाएगी लेकि मुझे करना क्या होगा? और जो करना क्या है, अलसे नहीं मुझे बतलाना होगा कि सर्थ को क्या थाज़ना चाहिए यू आर अगे दिए नगे मुजे पूरा पूरा यकीन है, कि तुम शेर जी को किसी वी तरागी शिकायत का मदा नहीं दोगी अल्षे में बेटा है बड़ी तोड़ कमें बड़ी ती सोहल लाल के पसंद था तो जवाब नहीं बड़ी देर से इमतिजार करूशू तभी बसे जाओ बसे जाओ क्या लोगे विस्की, बियर, जीन मैं डिक्टेशन लेनी आई हूँ अरे डिक्टेशन के लिए तो सारी रात पड़ी लिछे इतनी वी जल्दी क्या है डिक्टेशन की लोग मैं नहीं पिती नहीं पिती कोई बात नहीं अपन ही पी लेते हैं दूसरे की माल अजम कर लेने की अपन सानी के आदक पड़ी लिछे सेट जी सेट जी मेरी मा भी आ रहे है मैं घर जल्दी जना जाते हूं अभी तो आई हूं मेरी रात की रानी अभी अभी तो आई हूं आप मुझे खलत समझाए मैं सेट स्वालार की सेक्रेटरी रीता हूं अरे जानू चू जानू चू आज रात मने तुम सुंदर लाग उच्छू, आओ, आओ, मुर्ली धर के पास आओ, मुर्ली धर के निकट, निकट आओ मैं तुम्हारा मुह भी नहीं देखना चाता, तुम्हारी इस पेरूदा हरका से हमारी कमणी को जितना नफसान पहुंचा है, शाथ तुम्हें उसका अंदादा नहीं मैंने तुम्हें मुझनी धर खाँ इसली ही बेजा कान, कि तुम उसकी बेज़ती करो, चांटावारोग के मूपे बेज़त करनी की कोशिश मैंने नहीं की सेट जी, मुझे तो बताते हुए भी शरम आती है और जांटामा तुम शरम नहीं, तुम हमारे कमजी के साबिल नहीं, जो उपना इधार चुकता करो इतना अन्याय न करो सेट जी, मैं बेकुसूर हूँ, बेगुनाह हूँ असली गुनेगार तो सेट मुरली धर है, जिसने मेरी इज़त पे हमला करना चाहा मैंने वही किया जो एक शरीफ लड़की को करना चाहिए था जान लात कमाल लेने वाले, बतमाश है, अब तुम शरीफ हो यूरा दिसमेश, गेरा नहीं, आप ऐसा नहीं करेंगे, अभी तुम इने काम शुरू किया है अभी मुझे मेरी तरखा भी नहीं देए, मेरी माँ बाहती मार है, उसका हलाज कैसे होगा यह डिपार्टमेंट स्टोर है, खरातियोत बता नहीं मैं ऐसे नहीं जाओगे, मुझे मालूँ है, स्टोर में काम करने वालों की एक यूनन है मैं अपना केशियो नहीं बितूगे गड़, वेरी गड़, तुम पास होगे मैं तुमारे इंतिहान ले रहा था हमारी कंपनी को तुमारी जैसी लड़कियों की दरो रहा जाओ अपने काम करो, अब तुम्हरी नौकरी पक्षी होगे प्रिश्चा बांके, ये नई लड़की धंकी देकर गई है कि हमारे खलाफ यूनियन में रपोर्ट करेगी है दराशाय लगना फिकर मत कीजे सेर्जी, मैं बोई चक्तर चलाता हूँ आध रहा जो फैसने की फैसर्जी अज़कर हमारे स्टर में चोरिया बहुत होने लगजए अगर अज़को चोरिया जाए तो सार्ड़सार की चुट्टी होजाए उसकी लेकर दराद्यान गरारिया नहीं साब भी मर जाएगा, लाटी भी नहीं उच्छो मा, गोली लेड़ू अरे, यह तो खत्म हो गई, कोई बाद नहीं, मैं शाम को और लेती आओंगे गोली के कोई दर्द नहीं बैटी, अब मैं ठीक हो गई जिर्चा मानेच्छा हाग लगे इस मुए बेमारी को, हाग पीछा ही नहीं छोड़ दी अन्मी से जान पर बोचा पनी बैटी भगवार मझे उठाता भी तो नहीं फिकर मत कर मा, तो जल्दी अच्छी हो जाएगी मैं दवाई के लिए मीरा से पैसे ले जाती हूँ तंखा मिलते ही उसे लोटा दूगी अच्छा मा, मैं जाओ अबीदी, तुझा तुझे तेर हो जाएगी पारिश हो रही है, परसादी लेकर जाना अच्छा अरे बई, जल्दी करो, लगते आज फिर मुझे देर होने वाली है बस हो गया लो, और रैशन के लिए पैसे देते जाओ आज आखरी दिन है और घर में चावल बिलकुल नहीं है ये लो दस रुपए, इस ही में गुजारा कर लो मेरा जीदी हाँ रेता काम पर जा रही है, तो फिकर ना कर, मैं मा को दवाई दे दूगी मगर जीदी, गोलियां खत्म हो गई है और ले, शाम को आते हुए दवाई ले आणा तुम सच में देवी हो जीदी, तंखा मिलते ही तुम्हारा कर्स चुका दूगी रश की चिन्ता ना कर, तु नहीं जानती, जब मैं बंबई आई थी, तो मेरी हालत भी बिल्कुल तेरे जैसी ही थी मुझे याद है, जब मैं बीमार थी, तो मेरे पास दवाई के लिए भी पैसे नहीं होते थे अब जब मैं तुझे कर्ज देती हूँ तो समझती हूँ अपने आप को कर्ज देती हूँ उसी मीरा को जिसका नाम किसमत ने आज रिता रख दिया है सच कहती हो दीदी हम गरीबों के नाम बदलते रहते हैं किसमत नहीं बदलती है किसमत बदलती है यह क्या है? चेकिंग, कैसे चेकिंग? कुछ चोड़ी हो गया हूपा, फ़ला पूछो, जो चोड़ी करेगा हूप के चीद अपने पास रख लेगा? फूल, लेस को फर चेकिंग पर्स? नहीं है यह रेन कुछ किसका है? पीर आहा, चला दिया न, चक्तर चोड़ी कर तरो शरम नहीं आई तुम्हें बैने कोई चोड़ी नहीं की तो क्या यहार उड़कर तुम्हारी जेब में आगया? इंस्पेक्टर साम, मेरे ख़याल में से पुली स्टेशन आई आई है मैंने कोई चोरी नहीं कि, इस हार के बारे में मैं कुछ नहीं जानती. क्या बात है वांके? सेड़ जी, इस लड़की नहीं हार चुराया है, ओ पकड़ी गई. बहुत बरी बात करिए. नहीं सेड़ जी, मुझे कुछ नहीं मालू. मैंने यहार देखा तक नहीं था इंस्पेक्टर इसे पुलीस टेशन ले जा नहीं सेर्ट जी, मुझे पुलीस के हवाले मत कीजिए आप चाहेंगे तुम्हें इनौकरे छोड़ दूँगी मैं जरीब जरूर हो सेर्ट जी, चोर नहीं भगवान की सौगन मैंने चोरी नहीं की सेर्ट जी, सेर्ट जी यहासा मत कीजिए मेरी मा बिमार है, अकेली है मैं जेल चली गई तो मेरी मा मर जाएगी मेरी मा मर जाएगी मैंने कोई चोरी नहीं की, कोई चोरी नहीं की मैं बेकसूर हो सेड़ जी बेकसूर हो वीता देवी तुम्हें चोरी करने के जुर्म में पांच सर रुपे जुर्माना और छे महीने कैद की सदा दी जाती है जुर्माना अदा नकरने की सूरत में कैद की मियाद एक साल होगी तुमने दर्χास कि है कि तुम सेश सोहनलाल से मिलना चाहती हो अधालत तुमें जैल जाने से पहले फुलिस की हिरासत में मिलने की अजाधत देती है येश सर, पोलीस इंस्पेक्टर मिला चाहते है इंस्पेक्टर? येश सर भी शेजी इसके नॉटिस बोर्ट में लगा दू ताके दूसरों को सबस्के जाए यहां मैंसे रिंजरूम और केंटीन में लगवा देता हूँ ताके स्टाफ को मालू हो जाए कि चौरी के जुर्म में रीता को एक साली खायद हो गई ये तुम? नुचा जेल जाने से पहले आपका शुक्रियादा कहता हूँ आपके वफदारी और इमांदारी के शुरू का मज़र में समझे वरना मुझे जेल न जाना परता हूँ आप लोग खुछ हो रहे होंगी कि आपकी साज़िश कामयाब हो गई लेकिन दिल ही दिल में आप चानते हैं मैं बेकुसूर हूँ मुझे जेल भेचकर आपने गुनाफ किया है आपके जमीर आप इस्पेक्टर जो है चार रही है उसे एक सुहनलाज एक साल के लिए जेल जा रही है लेकिन बारा महीने सारी जिंदगी नहीं होते जो एक साल तक आप मुझे भूल जाएगी लेकिन इस साल का एक एक पंज मुझे याद रहेगा और धर्वार की सागल मैं आप से एक एक मेरी की मत प्रसूर जाएगी एक एक बढ़ा मां कोगी एक एक बढ़ा मां कोगी आज की ताजा खबर एक लड़की चोरी करतो है पकड़ी गई आज की ताजा खबर एक लड़की चोरी करतो है पकड़ी गई आज की ताजा खबर हाज इसाला बबस्टों के लिए कर दो कर अ कर दो में लख कर दोला है अच्छे सुलूक की वज़े से तुम्हें पंदा दिन पहरे रिहा किया रहा है थेंक यू सार और हाँ तुम्हारे घर के कुई आया था कहे रहा था तुम्हारी माँ बहुत सर्द बीमार है माँ हाँ जलसुपन साप रिटा नम के लड़की रहा होने वाली थी हाँ आज ही रहा हो गई आज ही रहा हो गई यहाँ अभी भी गई हाँ रहाँ माँ हुग हुगok मा को तेरे इंसाफ में बहुत विश्वास था बहुत शद्धा थी तेरे लिए तुने सारी जिन्दगी उसे कोई सुख नहीं दिया वो फिर भी तेरी पूजा करती रही आज उस विश्वास उस रध्धा को में जलाए हूँ आज वो रीता मर गई है जो अपनी बेगुनाही थाबित करने के लिए दुनिया के आगे रोई थी चिलाई थी तुम्हारे नाम का वास्ता दिया था आज दूसरी रीता ने जनम लिया है जो इस वरेभी दुनिया का आप मकाबला करेगी आज के बाद मुझे तेरी जरूरत नहीं मैं इस दुनिया से अकेली लड़ूगी अकेली बदला लूगी बदला लेना इतना असान नहीं दुनिया बहुत बड़ी है इसके टेरे मेरे रास्तों में अकेला इंसान तो यूही गुम हो जाए आप कौन है शायद तुम्हें याद नहीं आज से एक साल पहले की बात है तुमने मुझे पुलिस से बचाये था सुनसान गली अंधेरी रात पुलिस मेरा पीछा कर रही थी हाँ और मैंने उन्हें गलत रास्ता बताये था हाँ तुम्हारा ये एसान मैं जंदेगी पर नहीं भूलूँगा मैंने तुम्हें बहुत ढूड़ा मगर तुम नहीं मिली आद में ये मालूम हुआ कि चोरी के जुर में तुम्हें एक साल की सजा हो गई है हाँ मैं बेकसूर थी लेकिन मैं चोर साबित कर दी गई क्योंकि मैंने अपनी इसत पेचने से इंकार कर दिया था सोहनलाल ने एक साल के लिए मुझे जेल भीजा उसने मेरी मां की जान ले लिए मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूगी मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूगी चाहे मुझे फासी क्यों न लग जाए नहीं रिचा कानून से खेलना तुम्हारा काम नहीं मैं चाहता हूँ कि सोहनलाल अपने ही जाल में खुद भज जाए मैं चाहता हूँ कि वो जिंदा रहे और जिंदिगे उसे छीन ली जाए वो सांस ले लेकिन उसकी हर सांस में आ हो वो रोय चल्लाय तर्पे लेकिन उसे तसली देने वाला कोई न हो मगर आप तुमारी तरह मुझे भी इसने धुका दिया है और तुमारी तरह मैं भी उससे बदला लेना चाहता हूँ लेकिन रिटा तुम मेरे बेटी की तरह हो मुझे पर विश्वास करो आज हम दोनों के एक दूसरे के मदद की जरूरत है मैं आपके मदद कैसे कर सकती हूँ कर सकती हो रिटा याद है पुलिस से भागते वक्त मैंने तुम एक चीज दे थी समहाल कर रखने के लिए तो तो पिक्चर पोसकार्ड थी हाँ वही पिक्चर पोसकार्ड कहा हम कहा रखे थे मैंने शायद इसमें हो यह हाँ यही है अब तक मैं इसे के लिए परिशान था जानती हो रिटा बुजूर्ग कहते हैं कि दोस्ती और दुश्मनी बराबर वालों में होनी चाहिए अब तक हमारे और सोहनलाल के दर्मियान एक उची और मुजबूत दिवार थी और पुछी दौलत लेकिन अब वो दिवार नहीं रहेगी यह देखा इन हीरो को मैंने अपनी जान की बाजी लगाकर समंगल किया था अगर सोहन ने पुलिस को खबर कर दी थी इत्तफाक से कर तुम नहीं मिल जाती तो यह इंतकाम की आग सिर्फ हम दोनों को जलाती रहती है सोहन को उसके आँस तक नहीं पूंसती है लेकिन अब अब यह शिरे हमारी मंदिल के राह में काम्याबी के निशान बच जाएंगे हाहाहा आईए आईए सिर्फ जी बंबई के इस नए कैसीनों ने पैरस की रात को चक्तर में डाल जाएंगे हाहाहाई आईए सिर्फ जी कैसीनों इजक्षियाना हाहा सेड़ इंदर का अखाडा है इसलिए यहां हर चीज का डबल भाडा है आएए आएए सेड़ जी यहां की हाथ्सवाई के चक्कर में फस गए तो बस फिर कबारा इँ कबारा है लॉनाड यहां की देख पढ़ियां ही पढ़ियां हैं जन्मत का नजानाओ है अच्छा, तो ये भी आप पहुँचे क्या देख्रों रिटर? अंकल, हमारा कसीनो सच मुझे एक खुबसूरत जाल है यहाँ शिकार खुद वखुद अपनी मर्जी से आभसता है को ना है? वान दबल पहुच अंकल, आपी बीदा मुझे तना अंकल, आपेश्चे वान दबल आप खुद बाव आप हाव अजी एक महांगो हजार बिलते हैं यह जेट करन तो ना होता है यह चलते कंदर लिलें, जिर आइए इतलों कि चना रहा है आहा हास्ने की माच्छष गवांके लाल जी बहुत दिन हुए याद नहीं किया आरे तुम जैसे हुनर मंद्नों को मावुली काम धोंक ठोड़ी का जाएगा जब जरूर पड़ेगी तुम्हें तुम्हें चला देना चक्कर अजित एक आई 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 मोली प्रिजेंट यू आपको एक ऐसा अजूबा दिखाया जाएगा जिसे आपने न देखा होगा न सुना होगा न पड़ा होगा एक तेज तलवार की नौक पर एक कुमल खुब्सूरत लड़की जदू के जोर से सुलादी जाएगी शाबाद, शाबाद, वाद एफ लग स्ट कर अवफ बड़ दो हाव अवभ अाव जावाव कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो चे घर प्लग कि अबावर बार दो 142 बार दो करिए थे। और 분들은 क्यूंद सत्र। हुआ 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 हु जज हुआ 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 आपकी रहने काते ह nouveau से चाहँ डेना स्मस्तराइब सा pea क्छे है क्पोरोल शक्षे अंडूर अपसे की तना के है लेडिस ए जेडि़री वैट तो साँ अठी क्षेने का है लेडि़री जेटिया क्षेजटनरन iç हॉब इस दूस काओ पर वापन, पर वापन, पर वेगवेश, वेड़ी दे कमार्शा बेमानास मुझे सख्टनफरत है बेमानास मुझे? सख्टनफरत है हाहाहाहा! ओ! हाहाहा! सख्टनफरत है जर्षटनफरत है जर्षटनफरत है जर्षटनफरत है जर्षटनफरत है का जूली आवा आजाने जाने मेरा ये हुसन जवा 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 तेरे लिए है आस लगाए ओ जाने आजाने जाने मेरा ये हुसन जवा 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 तेरे लिए है आस लगाए ओ जाने माजाने माजाने कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, करिक दो, हाँ, आँख से मस्ती तपके है, तपके है, तु देखे ना। दिल का सागर छलके है, छलके है तो संझे ना। आलालालालालाला वा क्यों तर्पाए तु क्यों तर्साए ओ जालिम आ जाना आ जाने जान आ मेरा ये खुसन जवां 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 तेरे लिए है आस लगाए ओ जालिम आ जाना आ जाने जान दूर से कितनी आई हो आई हो तु जाने ला प्यार का तोहमा लाई हो लाई हो तु माने ला अलालालालाला अबे दर्द से तु क्यों ढुकराए ओ जालिम आ जाना आ जाने जान आ मेरा ये खुसन जवां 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 तेरे लिए ख्यास लगाए ओ जालिम आ जाना आजाने जाओ आजाने जाओ सब्सक्राइब अच्छा तो ये है वसेजे इसे काटलो तुम मजा आ जाए सरो देखो सारे पाक की दौलत किस तरह आपे श्रेज में भरा चला रहा है जोटना आपका जोटना मननने तो काम मलीगा अचे जोटना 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 मननननने की हर चीज खेलू छोटना पन अगर पाटना तुमारे जेबे सुन्दर होए तो सोलो खेलू छूँ खाली तुम खाली हम मन्जूर मन्जूर काट खेलू तो छूँ पन तुमारे तकी जीती नाही सकूँ वो क्यों? मुटाश कम तुम्हे ज्यादा देखू ओहौ क्लोजिंग थाइम थी आपने तु मेरा सब कुछ लूट लिया सेची एक खेल और खेले मगर आप नहीं खेल सबते कसीनो तो बंद हो रहा है कसीनो बंद हो रहा है तो क्या अपने दिल का समरा तो खुला छे जितनी का चांस देंगे न तो चलो अपने होटल का चलो होटल में? अकेले? ना बबा ना मेरा तो दिल धालकता है दिल तो शाला अपन कावी धालके छे अपन तो रमी खेलेंगे ना सिरफ रमी ना देखो सेची आना कुद कर सेची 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 नहीं मुरली धर खाली मुरली मुरली? कैसी सुरीली आवाज है मुरली क्या ऐसी खुश्बो तो हमारे रेशं के गोडाओं से आवे छे आ आ आ I told you सेची मैं तो सिरफ रमी के लिए आई अरे मैं भी तो ही कहूं सू मेरे मकमल के खान अच्छा ये रमी हमेश नहीं हो सकती हमेश? हाँ मेरी जान, Rebecca मेरी जान, Rebecca मेरी जान, Rebecca मैं बड़ोदा से सूरत आया हूं लेकिन सूरत में रहकर तेरी मोहनी सूरत को तरस जाओं हूँ मेरी जान तुम कलब से चार-छे दिन की छुट्टी लेकर मेरे पास नहीं आ सकती हर घड़ी तेरे इंतजार में मुरली धर बंसी धर मैं साथ अगस्त को बंबई पहुच रहा हूँ अपनी रिबेका के पास सिर्फ तेरा मुरली वकिल सहाब आपके सेट इन खतों में मुरली धर बंसी धर से मुरली धर हुए और अब सिर्फ मुरली होकर रहे गए यानि जो जो इश्क बढ़ता जाता है आशिक का नाम खटता जाता है ये इश्क भी क्या-क्या रंग दिखाता है मगर सुनिये तो सुनने लाएं तो आपके क्लाइंट सेट मुरली धर के ये सब खत है बड़े मंजे हुए आशिक मालिम होते हैं बस एक आखरी खत और सुन लीजे मेरी अपनी रबेक्का तुम बंबई छोड़कर कोवेत जाना चाहती हो क्योंकि तुम्हे वहाँ ज्यादा पगार मिलेगी नहीं नहीं मैं तुमको कोईत नहीं जाने दूँगा तुमको कब भी नहीं जाने दूँगा अब तुम जीवन भर मेरे संग रहोगी हमेश के लिए मेरी अपनी और इस पर भी आप कहते हैं कि सेट मुर्ली धर ने इसे शारी करने का कोई वादा नहीं किया तो क्या आप मेरे क्लाइंट सेट मुर्ली धर के खिलाफ कोर्ट में दावा करेंगी जी नहीं हम उने फुला के हार पहनाएंगे आप धंकी देकर अपनी बात मोना चाहती है धंकी नहीं वकील सहाब केस कल कोर्ट में जा रहा है आपको शायद मालूम नहो ये ब्लैक मेल है मिस लीटा अगर ये ब्लैक मेल है तो आपको पुलिस के पास जाना चाहिए आप अच्छी तरह जानती है कि सेट मुर्ली धर एलेक्शन लग रहा है इस किसम की पुब्लीसित लिए उससे काफी लुक्सान पाँ सकता पुलीस इसे राज भी तो रख सकती है वो रहा टेलिफून नमबर वन 00 अच्छी तरह जानती है कि सेट जी ने आपसे शादी का बादा नहीं किया बादा? वो तो शादी की पकी तारिक बताने वाले थे क्या उन्होंने लिखकर दिया था कि वो आपके साथ शादी करेंगे ये सप्रेम पत्र मेरे होने वाले पती सेट मुडली धरने लिखे है वो सूइट, वो रूमैंटिक आप शेकिन के साथ कह सकते हैं कि सेट जी ने आपसे शादी का बादा किया था मैं कासम खाकर कहते हूँ मेरा मुडली मुझसे जूट नहीं बोलता He's so nice, so cute सुना आपने ये अदालत में कसम खाकर कहेगी मैं भरी अदालत में मुडली का हाथ पकर लूँगी मैं ये मामला निक्टाने आया है आप लोग को क्या चाहिए मुझे मेरा मुडली चाहिए और अगर वो ना मिल सके तो जैसे हमने आपसे पहले ही कहा शादी का वादा तोड़ने की कीमत बीस हजार रुपए ठीक है मिस्ट रिटा आप जीती और ये लिजी बीस हजार रुपए ऐसे नहीं इसके लिए आपको हमारे वकील से मिलना पड़ेगा इस लंबे जंजट की क्या जरूरत है पैसा लोग ख़त दे और ब्लैक मेल के जर्म में साथ साल जेल जाओ नो थैंक यू मैं तो कहता हूँ कि आपस की बात आपस मेलने पड़ जाए तो अच्छा है नहीं चुनी भाई कानून की बात कानून से निपड़े तो अच्छा है आप कल शाम के चार बजे हमारे वकेल मिस्तर धिरुबाई पटेल के आफिस में मिलिए ठीक वकेल साथ आप अपने निशानी वाले नोट तो भूली गए कमाल है रीटा तुम्हें कैसे मालम हो गया के वो नोटों पर कुछ निशान लगे होए थे एक साल जेल में रहकर बहुत कुछ सीख लिया है रेबेका अब मुझे पता है कि ब्लैक मेल क्या है और कानून क्या जो चीज कानून से हासल हो सके उसे ब्लैक मेल जैसे खतरनाक तरीके से हासल करने का फाइदा एक्सलेंट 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 वाकर तुम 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 बदल गई हो अब वो तीन साल पहले वाले रीटा नहीं नहीं राजपाल जैसे लड़के का दिल वही लड़की जीत सकती जो हर लहासला जवाब हो कश्मीर के लिए कल की सीटे रिजल्व हो गई है वहाँ तुम्हारे रास्ते में एक छोटी सी रुकावट है और वो है सोहनलाल के मैनेजर की लड़की तुम सुन रही हो ना आप रुकावट की बात कर रहे थे ना आपके होते हुए कोई भी रुकावट मेरा रास्ता नहीं रोक सकती गट राजपाल जवान है और जवानी में दिल बहता हुआ पानी होता है जिसका रुक जिधर चाहो बदल लो तुम राजपाल के दिल और दिमाग पर बिजली की तरह गिरो उसे सोचने समझना का मौका नो दो क्याद रखो हमारी जीत इसी में है कि वो तुम से शादी कर ले तुम उस घर की बहु बन जाओ और उस खांदान की इज़त कहला हूँ उसी दिन से हमारे इंतकाम शुरू होगा उस दिन के लिए मैं भी बेचैन हूँ लेकिन इतना ख्याल लखना राजपाल काफी खूबसूरत जवान है लड़कियां उससे मिलने के लिए बेचैन होती है लड़का मासुम नजर आता है ना लेकिन फिर भी वह हमारा दुश्मन है हाँ जारेलाद रेका अगर तुम चाहो तो राजपाल का ये टट्टू पर बैठा वर टट्टू तेको पहले क्या सरकस करना जाता है वाँ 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 इस बैर के खेले में हमारी काफी मदद कर सकता है हमारे राजपाल में एक रोकावाट है मा के लाज जो मुझ फाल के बियर की रहा है अब देखो रोज की तरह लुड़कने वाला ये शक्कर में है कि राजपाल इसकी बेटी से शारी कर ले इससे अपनी दुलहन बना ले और ये भी सोच रहे कि खूबसूरती में मैं क्या कम हूँ ये देखो लेकिन अफसोस है कि बेचारी के सपने पूरे नहीं होंगे ठीटा हमारा मकसुद है इंतकाम और जब तक तुम प्यार चता कर राजपाल से शादी न कर लो हम कामयार नहीं हो सकेंगे गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का तेरी ही आवाज हूँ तेरे मेरा साथी जा जा मैं तेरे साथी आवाज हूँ आजा मिलते बात ले हो, क्या खुश्या क्या हो तन्हा तन्हा ये का, जहर पे क्यों हम तू मेरे जीवन का पंची, मैं तेरी परवाज हूँ गीत तेरे साज का, तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा, मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का, तेरी ही आवाज हूँ तेरे साज का, तेरी ही आवाज हूँ दो दिल का साथ नहीं हो सारे उमर का है सा, जो दो दिल का साथ नहीं हो सारे उमर का है सा, जीत जीना, भांगे जुदाएं आज मिले जो हाँ तू मेरी सांसों का मालिक, मैं तेरी दम साज हूँ गीत तेरे साज का, तेरी ही आवाज हूँ तू भी मेरा साथी बन जा, मैं तेरी हमराज हूँ गीत तेरे साज का, तेरी ही आवाज हूँ आप उसने शाटो देखलिया, तुमारे तरफ देखराए अब तुमारे तरफ आरहे रहे रहे, तहाँ तुमारे तरफ आरहे रहे, तहाँ यह, यह, यह यह वो प। – वबुमारे तरफ, त वहाँ देखराए यह जीप आपकी है बहुत अच्छा गाती है आप मैं समझा यह आवाज किसी इंसान की नहीं हो सकती है तो किसकी हो सकती है किसी फरिष्टे की मैंने सोचा इन हसीन वादियों में सैर करने के लिए आसमान से कोई हूर उतराई है सच पूछिए तो आप भी किसी हूर से कम नहीं आप एक काफी खुबसूरत जवान है क्या ख्याल है आपका यकीन मानिये लड़कियों के मामले में काफी खुश्खिसमत रहा हूं लेकिन आज तक किसी हूर से वास्ता नहीं पड़ा अच्छा हुआ पास्ते निभाने मुश्किल हो जाते हैं मुझे नीचे तक छोड़ दीजेगा हाँ जरूर आप इतनी सुबह अकेली आई हैं आप जो हैं जीप नहीं चलाईगा सामने देखकर चलाईए कहीं आप साथ हैं ना उतको सुदूर अजनबियों पर विश्वास नहीं किया करते हैं तिल कर बैठा है ओ जीप रोकिये मगर क्यूं आपका दिल तो बड़ी तीजी से धड़क रहा है कमजोर दिल वालों के साथ बैठना अच्छा नहीं कहां रहती हैं दिल की धड़कनों में फिर कब मिलें गए जहां आप चाहें कब जब आप याद करें अरे चल मेरी बेगम मेरी लेला मेरी परी मेरी हूर घोडी भी मेरे साथ चलने को तयार नहीं मालम होता है और अवरत जात को ही मुझसे नफरत है ऐ घोड़ी घोड़ी खाली है बिल्कुल खाली घोड़ी एगदम खाली है ये दलत पिद्धक्ट,क्त थह थाг है खाले अग्यू cigarette को फेट धार ठीट कि अहोगे कि आप कि 3ड अपथ को निजय को साव मेरे कभी गोड़े कजी लुडिया की एर उपको निर्को आ वहाई जया Ist प्यारो गाया माऱ्य हिो ए मत क्शूम् समझ गया, समझ गया, बास के पंजे में नई चिडिया फिर आई, कौन है वो, कोई है, कोई है, पहली उनागात है, बिल्कुल पहली है, जवान है, उसे देखकर जवानी भी शर्मा जाए, उसने तो मैं जरूर ठपढ़ रहा होगा, यही तो डिफरेंस है प्यारे, आज मैं ज रखती तरखत है, यहां तो कोई दिखाई नहीं देता, तुमने उसे यही छोड़ा था क्या, इसी पुल पर, लेकिन मुझ छी किसी, क्या आज के पर थे, वो क्या बादलों से उतरी थी, तुमने उसे पैदल चलते देखा था क्या, पूरे पैदल नहीं चला करती प्यारे, वो उरती है, आस्मान पर, हवाओं में बादलों की तरह, तुम यही ढरो, मैं खुद देख या था हूँ, उरती है, हवाओं में, बादलों में, देखो, वो थी तो लड़की ना, इसमें डरने की क्या बात है, मैं खुद इंक्परी करके आता हूँ, मस्से बच के जाएगी वह लड़की रही है, वह लड़की रही है वह क्या है? वह क्या है? आपकी सांस क्यों फूल रही है? आपके लिए कितनी दूर से भाग करा रहा हूं मेरे लिए? हाँ, अभी अभी आप उस पहाड़ी पर थी और अभी? पहाड़ी पर? आप होश में तो हैं? शायद नहीं, आप हर जगा मुझे निज़राती हैं शायद आपकी आँखे आपको धोखा दे रही हैं आँखें धोखा दे सकती हैं लेकिन दिल नहीं क्या फिर तेजी से धड़कने लगा? इतने जलती इतने खरीब आ जाएंगे मैं सोच भी नहीं सकता था बिजली जब गिरती है तो सूचने का मौका नहीं देती वादर अगर बिजली को पहले उसे निकलने ना दे तो आज शायम को आप क्या कर रही है? आपकी क्या फर्माइश है? जेली उनकी सेर को चले? सोचेंगे मचली जब काटे पर लग जाए रस्ती धिली छोनी परती है मेरा ख्याल है राजपाल को आज उन्तजार करने पर उसे इस बात का ऐसा दलाना जरूरी है तुम्हे पाना इसना असान नहीं अरे भाई आजाएगी चलाओ आप पेशन्स जल्दी करो थैंक्या आओ देखा डैडी वो जान बुझकर मुझसे दूर भागता है जरूर कुछ डाल में काला है रोना काम है बच्चों का बीटिया में ऐसा चक्कर चलाओंगा जितना काला है ना अब सुपइद हो जाएगा आप बैटो शिकारे में आप संबल आप शाबाज बैटो आप चालो भई ये कुछ बात हुई अब आप महबत के मरीज उसे ना आना था न वो आई की उस फूर को तो समाल जब बंबई से तिरे लिए आई है वो देख वो और उसका बाप शायद हमें ही जून रहे अरे ओ बेटा राजू पागे आप पिश्य करवाला अरे आप चल्दी करो अरे आप चल्दी करो आप चल्दी करो मन के राने हैं मिल गई है मेन चप्राइब मीन के राने हैं मेने कामियम साहब आप कहा से कहा से現在 अधैरी और आ कंभी आपको आहने के साथ कॉँने आपके लिये हैं ये अपने आया को भी learnt बापस अगे फार गया घ्म砰 गाला कर दो बाटा कोमीचा इक सास में पूछने हूँ क्या फैसल गिल मेंुद ज्यां आपकाश चाना जाना सब का प्निस्टा हमेश्चा मीठा होता है मेरी किसमत कफल मीठा है, मैं जानता हूँ आप परे वो है आप नहीं, तुम तुम? हम तुम्हारे लिए, तुम हमारे लिए फिर जमाने का क्या है, हमाना नहो आपके प्यार का जो मिले आसरा फिर पुदा का विजे शक सहारा नहो हम तुम्हारे लिए, तुम हमारे लिए तुम ही हो दिल में, तुम ही हो मेरे निगाहों में, नार आएगा अब कोई मेरी राहों में, करूना आर्जू, करूना आर्जू, मरने के बाद जन्नत की अगर यह जिन्द की गुजरे तुमारी बाहों में, तुमारी बाहों में प्यार के चांद से रात रोशन रहे, फिर कोई आसमा पे सिताना न हो हम तुमारे लिए, तुम हमारे लिए हाँ हाँ नजर नजर से कदम से कदम मिलाए हुए चले है वक्त की रफचार का घुडाए हुए बहार पूछ रही है बहार पूछ रही है जमन के पूलों से ये कौन आया के तुम सब हो सर जुकाए हुए सोच में फूल है हम अगर चल दिये फिर जमन में कभी ये नजरा नहो हम तुम्हारे लिए तुम हमारे लिए फिर जमाने का क्या है हमारा नहो आपकी प्याने का जो मिली आसिरा फिर कुदार का विसे शक सहादा नहो हम तुम्हारे लिए तुम हमारे लिए हम तुम्हारे लिए तुम हमारे लिए हम तुम्हारे लिए हलो आंकल, आंकल, ये मिस्टर राजपाल है, हाँ, वेरी वेल थैंक यू, आप यह रहते हैं, जी नहीं, मैं कश्मीर हर साल चुट्टियों के लिए आता हूँ, इसका मतलब है कश्मीर सापु काफे दिल्चस्पी है, ऐसे कोई बात नहीं, जी चाहता है मैं हर साल योरोप जा जान से बाहर नहीं जाने देते, वो मुझे से इतने प्यार करते हैं, मुझे उनकी बात माननी ही पड़ती है, इसे कश्मीर उनके ख्याल में दुनिया की सबसे इच्छी जगे है, आपको नहीं लगती है, तेरा असल बात यह है, इसी साल कश्मीर मुझे बहात पसंदाया, मेरा मतलब है, मुझे कुछ काम याद आगे, मैं चलता हूँ, नमस्ते, बाइ, लड़का वाके मासूम और शरीफ है, लेकिन क्या किया जाए, इसका बाप भी ऐसे था रिटा, मेरा सबसे गहरा दोस्त, ऐसा दोस्त जिसके लिए मैंने जेल जाना तक गवारा किया था, जेल हारे टा, आसा 20 साल पहले की बात है, हम और सोहनलाल बिजनेस पार्टर थे, एक दिन हमरा जाज रंग उनपूर्ट पर लगने ही वाला था, तो बुरी तरह से पकड़े के सोहनलाल वो देखो, पुरीज बो पिचारी है, मेरे ख्याल में सारा माल पानी में भैक तो, क्या कह सारी जिन्देखी भर्जपी कमाईयें, कुछ ऐसा हैं, माल भी बच्चा हैं। लेकिन हम दोनों, रंग म्याग सारी जिन्दगें बच्चतार हिंगा और हमारे बच्चह हिंज।्थ Bijल के वी साहत है। तो फिर क्या यह ना सी ह हम दोनों में से एक को तो हिंडूशतान पहु अगर मैं किसी तरह हिंदुस्तान पहुंच किया, तो मैं तुम्हारे बीवी बच्चे की भी देख भाल कर सकूँगा, और अपने बच्चे की भी पुसूर तो में ने किया है, ये कैसे हो सकता है, मैं तुम्हें काम करो, तुम किस तरह यहां से निकल जाओ, सिर्फ मेरी बीवी बच्ची का ख्याल लगता हूँ मैं तुमसे वादा करता हूँ, तो जाओ अगर मैं हिंदुस्तान पहुंच किया, तो मैं तुम्हारे बीवी बच्चे की पूरी तरह से देख भाल करूँ मैं समस्ता हूँ, मैं तुम्हारे जुर्मा फ्रेसर पहले लेता हूँ, तो फिर मैं जाओ जेल काटने के बाद, जब मैं हिंदुस्तान वापस आया तुमने मुझे हमेशा छूट बोला है, हमेशा भुका दिया है मुझे, अगर कल तक हुंडी की पेमिंट न होई, तो मुझे एक्ष्ट पीरा लाल, तुम बर्मा से कब आए? अब याय सुनलाल, जहाद सुतर के सीधा तुम्हार पास आ रहा हूँ, कैसे हो, बड़ी शांदार कोटी बना ली अब तो बहुत खोशी हुई तुमसे मिलकर, मैं कुछ बिसनस की बातों में मस्रूफ हूँ, तुम बाहर बैठो गए मैं तुमसे बाद में मिल लूँगा, मैं सिर्व इतना पूछना चाहता हूँ, कि मेरी भीवी कैसी है, मेरी बच्ची कैसी है मैं इन से निपट लू, तुम बैठोगा हाँ वो तुम निपट लेन, एक काम करो, किसी को मेरे साथ भेज़ दो, मैं घर चला जाओ, बाद में तुमसे मिल लूँगा क्या बात? देखो हिरलाल मुझे मालूम नहीं कि तुम्हारे बाल बच्चे कहा है क्या मतलूम मालूम नहीं दरसल मैं कुछ इतना मसरूफ रहा हूँ कि मुझे वक्ती नहीं मिला कि किसी सुड़ से में वक्त नहीं मिला सौहन लाल, तुम्हें बचाने के लिए, ये अपनी जिंदगी जेल में गुजार दी और इन अट्रा बर्स में तुम जरा सा वक्त नहीं मिला कि मेरी बीवी और बच्छी की तो बहुत की कई दफ़ा कोशिश की लेकिन अखिर मुझे भी तो पचासों काम हैं पचासों उल्जन नहीं पेरे बिजनेस उल्जन नहीं सौन लाल रुपए कमाने के लालस में तुम भूल गए कि तुमने मुझे वादा तुम मैं सौन फरामोशु तुम कमीने वाशिराला अब तुम आगाए हो जो अपने बाल बच्छ करती है सौन लाल किता मैं मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि सोहनलाल मेरे साथ ऐसा सुलुक करेगा उसी वक्त मैंने फैसला कर लिया चाहे मैं खुद बर्बाज होता हूँ सोहनलाल से बदला लेकर ही रहुगा बसरिटा कई तुमारे कदम न डगमका जाए सुलुक करें आप तो अपने घर की सिजावत में लगे हुएं और मेरा घर बिल्कुल सूना हो जाने वाला है पांकेलाल लड़की को बाप का घर एक नएक दिन छोड़ना ही पड़ता है रसी दर धिली करो अजी रसी तुमाने बहुत धिली रखी थी राज नहीं पकड़ी अब इन्दू मा क्या होगा अजी बाप हो तुम कश्मील में रहकर भी तुमारी बैटी ने तुम्हें कुछ नहीं बताया और यहां राज का फूल पर फून आ रहा है कि लड़की इसको पसंद है सगाई की तैयारी की जाए तो मेरे लिए एक तसाहिपी तैयारी कीगा है सेट जी वो लड़की हिंदू महीं है कोई दूसरी लड़की है आज कल के लड़की खर कोई बात नहीं लड़की राज को पसंद है तो मुझे भी पसंद है आज रात यहां पार्टी है चलो मेरा हाथ बटाओ अड़की है जाए क्यों की आई मえー बाराई खर मढ़ेझे साई है ए Winds also बाराई ये बाराई veuseقي ऑो आजी दूस्द पूस्य वाच जिजिए मत्वें ढशदी लडर सेन मुद्धतों से मेरी खाइश्टी कि घर में बहू है लेकिन बहू इतनी सुन्दर होगी जिसका मुझे गुमान जो नहीं था तू बड़ा खुश्किसमत है बेटे जाओ इसे मेहमानों से मिला दिन देतनी स्टेंगी कि घर में देटें आगे प्रणी कि अगे। अ मैं रीटे बाइश्टी कुमार वाइश्टी कि अजो तर रहा इसे बिलिव धरी धरी टेंच्वेल्यम्स एच्प एटेंच्श्टी अग में स्टिकी धाइव टेंग। कश्मीर जाने वाले हवाई जहादों की फ्लाइट कैंसल हो जाती है वहां के मौसम पर कोई ठीकाना नहीं है तो फिर वहां पर की हुई मेल मुलाकात के चक्तर का पला क्या भर हो साथ कि मेरे सेड़ जी वहां करेंको अब ये सेड़ जी पार्टी वड़ी जोरदार हो रही है ऐसा लगता है जैसे लड़की को कहीं देखा है की पैचानी सुरत लड़की अचिए अरे अची एक लगाने देगा बांके, वहार लाए हो राज ये मेरी तरफ से अपनी मंगीतर को दे दो ये डाडी की तरफ से तोफ़ा है दोफ़्यकरा टूफ़ अपनी की मैने को इच और नहीं की तो क्या यहार और का तुम्हारी केम मेंे आगिया इन्स्पेकर साथ, मेरे ख्याल में से फुली स्टेशन ले आगिया नहीं नहीं, मैंने कोई चोड़ी नहीं की सेर्टी, मुझे तो कश्मीर में ही शक पढ़ गया था कि इस लड़की दी पीछे जरूर कोई चक्कर है आज इस हार ने वो चक्कर पूरा कर दी यह वही लड़की है जो हमारे स्टोर में आज से तीन साल पहले काम किया दप्ती थी और आपने इसे एक साल के लिए जेल फिचवा दिया था और यह धंकी दे कर गई थी कि वो जरूर बदला लेगी, वही लड़की है यह राजू यह लड़की जो है शायद मैंने क्या हुआ रीता, तुम्हेंसे क्यों चली आई अच्छा हुआ तुम आगये यह लो, यह क्या, जरूरी नहीं कि हर मुसाफिर को मन्जिल मिल जाए ओके राज, क्या हो गया तुम्हे, किसी ने तुमसे कुछ कहा तुम्हारे डैड़ी ने तुमसे कुछ नहीं कहा नहीं तो नहीं कहा, तो कह देंगे तुम डैड़ी से घफरादी क्यों हो जाने क्यों डर सा लगता है जैसे वो यह शादी नहीं होने देंगे मेरी डैडी ऐसी नहीं है तुम यह वहम अपने दिल से निकालतो वो कभी उंकार नहीं करेंगे और अगर उन्होंने उंकार कर दिया तुम फिर भी मुझे से शादी करोगे रीता तुम्हें मेरे प्यार पर विश्वास नहीं बाप और बेटे के प्यार के बीच मेरा विश्वास डगमगा गया है इस से पहले कि तुम कोई मजबूरी बताओ वेहतर यही है कि मैं ही तुम्हारे रास्ती से हट जाओ तुम मेरे अम्तिहान ले रही हो मजबूरी का भाना कमजोर इंसान लगाते हैं मैं उन्हें इंसानों में सही हूँ जो हम सफर्दमन कर साथ छोड़ दे मैं शादी तुम ही से करूँगा अभी अभी हाँ हाँ अभी इसी वाक्त उस लड़की ने ये देखकर के राज आपका एक लोटा बेटा है सारी जाएदार का केला वारिसे बस उसने पी चक्कर चला गो इस चक्कर में को हमारे खानदान की नाक काटते सेर जी नाक तो उस दिन कटेगी जब वो बहु बनकर यहां आएगी ऐसा कभी नहीं होगा सेरे देखिए होने को तो सब कुछ हो सकता है मैं तो कहता हूँ खैरियत इसी में गुजरी कि अभी तब कुछ हुआ नहीं अगर आप चाहें तो उस लड़की को राजसे से हटा लिया जा सकता है इस साफ जाहिर है कि उस लड़की को आपके बेटे की परवा नहीं रुपाय की जरूरत है आपको रुपाय की परवा नहीं अपने बेटे की जरूरत है बस चक्तर तो यूँ चाल जाएगा मा तेरी चिता के सामने खड़े होकर मैंने कसम खाई थी कि तेरी मौद का बदला जरूर लूगी आज मैंने उस रास्ते पर अपना पहला कदम उठाया है सोहनलाल के बेटे से शादी कर ली है उसने बेटी से माँ छिनी थी मैं बाप से बेटा छिन लूगी सेर सोहनलाल आप से मिलना चाहते है सेर सोहनलाल मुझे आप ही बाइज पसान था मैं चांती थी आप मुझे आशिर मार दे में जुरूर आएगे अगर मुझे पहले मालूम हो जाता कि तुम वही लड़की हो जो मेरे हान नौकर थी तुम्हे मंगनी कभी नहोने देता है मंगनी तो हो चुकी सेर जी और आप ये शादी नहीं होगी तुम बंबई छोड़ दोगी और फिर कभी मेरे बेटे का मुझे देखो शायद आप समझते हैं मैं अभी तक आपके स्टोर की नौकर हूँ नौकरनी तो क्या हुआ हर एक शख्स की एक कीमत होती है जिस पे वो बिक जाता है आज मैं भी तुमसे एक सौदा करने आया है लेकिन मैं सौदा करने के मूड में नहीं मैं एक इंसान हूँ सेटची दुकान नहीं लेकिन आपका भी कोई कुसूर नहीं आपने जिंदगी में सिर्फ दुकाने देखी है इंसान नहीं देखे पचास हजार का चेक लिख दू पचास हजार आप मुझसे ले जाएए एक लग दो लग तीन लग चार लग ये लग और आप मेरे बैटे की सुरत का भी मत देखना कितनी अजीब बात है जब मैं मासूं और बेगुनाह थी तो मेरी बीमार मा के लिए चासर रुपे का इडवांस न दे सके थी और आप जबकि मेरे माथे पे जेल जाने का कलंक लग चुका है आप मुझे चार लाख दे रही हैं ये मेरे जेल जाने का इनान है या मेरी मा की मौत की कीमत आप जा सकते हैं तो तुम चाते हैं कि मैं राज को सब कुछ बता दू आप क्यो तक्लीफ करेंगी मैं उसे खुद बता दूँगी कि चोरी के जुर्म में मैंने एक साल जेल काती है तुम उसे कुछ नी बताऊंगी राज मेरा कलोता बेटा है आज तक मैंने उसकी कोई बात नहीं टाली मैं जानता हूँ कि वो तुम्हें चाहता है अगर उसे तुम्हारी असलियत का पता चल गया तो उसके दिल पे क्या गुज़ाएगी हलो रीता डैडी आप यहां मैं तो समझाए आप गॉल्फ खेलने गए होंगे राज तुमने अपने डैडी को अभी ता खुश खाबरी नहीं सुनाई कल रात ना घर देर से पच्चा और आप सुबा जली निकलाएग डैडी कल रात हम दोनों में शादी कर लिए क्या मैंने सेट सोहनलाल के बेटे राजपाल से शादी कर लिए शादी? ओ, फिकर मत कीजे मुझे आपकी इज़त का पूरा ख्याल है शाम के सब अख़वारों में हम दोनों की तस्वीरें चप जाएंगे तुज्जान यहां तक पहुंच चुका है यह इसकी खतरनाख जान है बेटा इसे के दो कि तुमने इसे शादी नहीं की यह सब जूट है यह सब सच है यह सच नहीं है मेरा बेटा एक चोड से शादी नहीं कर सकता मेरी बहू की माते पे हीरों का ताज होगा जिर की सदा का धबन है जिर हाँ बेटा यह इसका असली रूप नहीं जो तुम देख रहे हो यह मुजरिम है इसने एक साल सजा काटी है यह जूट है यह सब छूट है रीता कह दो कि यह सब छूट है यह सच है मैं कहता हूं यह सच नहीं है डैडी आपको धोका हुआ है यह मेरी रीता है मुजरिम नहीं अदालत में मेरा जुर्म साबित कर दिया गया था यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता, डड़ी, यह नहीं हो सकता, यह नहीं हो सकता देखा, कितना दुख पहुचाया है तुमने इसे, दिल तोड़ दिया उसका खबराये नहीं सेट जी, यह किसी घरीब का दिल नहीं, जो एक बार तूटने पर हमेशा से सकता रहेगा अमीर आदमी के सीने में दिल नाम की कोई चीज नहीं होती अगर आपके पहलों में दिल होता सेट सोहनलाल तो उस दिन मेरे बेगुना हासुआ पर पिगल उठता मेरी बेचारगी पर रो उठता अगर आपके सीने में दिल होता तो शायद आज मेरी माँ जिन्दा होती और शायद आज आज आपको अपने बेटे के दिल तूटने की आवाज ना आती लेकिन उस वक्त आपका वक्त था और आज वक्त मेरा है इस दिन के लिए मैंने तीन साल इंतजार किया है तीन साल तक बदले कि आख को दबाती आया हूँ आखिर आज मैंने आख की बेटे से शादी कर लिया आज से मेरा इंतकाम शुरू होता है तुमने मुझसे शादी की है क्योंकि तुम उचसे प्यार करती हूँ मैंने तुमसे कभी प्यार नहीं किया तुम जोट बोलती हो मेरी तरफ देखो और कहो कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती है मैं तुमसे प्यार नहीं करती कोई बैट नहीं तुम मेरी बीवी हो तुम मुझसे प्यार करने लोगोगे मैं तुमसे कभी प्यार नहीं कर सकती क्योंकि तुम इलके बेटे हो आखिर तुम्हें क्या हो गया बेटा एक लड़की जो तुमसे बोल रही है कि वो तुम्हें नहीं चाहती तुम इस सचाजी करना चाहते हो जो कभी हमारे खांदान के काबल नहीं बन सकती अगर मैं आपके खांदान के काबल नहीं बन सकती तो किसने मुझे ऐसे बनाया आप एक शरीफ लड़की को जेल भेजेंगे और चाहेंगे कि वो फरिष्टा बन कर निकले मैं नहीं जाना चाहता कि तुम क्या थी करीटा मैं तुमसे प्यार करता हूँ जिर्फ तुमसे तुम जो आज हो भूल जा तुमने क्या किया था भूल जा तुमसे क्या हो गया था आज के बाद तुम एक शरीफ लड़की हो एक शरीफ बीवी हो एक शरीफ खांदान की पहुआ यह नहीं हो सकता यह कभी हमारे खांदान की इंसर नहीं बन सकती मैं इसे प्यार करता हूँ मैंने से शादी की लेकिन ये एक चोर है, दो के बाद है, कानून की निगाओं में मुझरिम है वाह, चोर तुम लोग बनाओ और मुझरिम का खिताब हमें मिले इस जब तुम लुटो डाकू हम कहलाए किसी की बेबसी का मजाग तुम उड़ाओ और शेयतान हम समझे जाए नहीं सेट सोहनलाल, मैंने अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए मिन्नते मांगी मैं रोई थी, चिलाई थी, लेकिन आपने मेरे नाम से मासुमित और बेगुनाही का पट्टा उतार कर उसकी जगए चोर और मुझरिम की तख्ती लगा दी, कानून ने जेल में मुझे एक नंबर दिया था, आज उस तख्ती, उस नंबर, उस पट्टे के साथ, मैंने मोटे मोटे लफसों में आपका नाम भी लिख दिया है, आपके खानदान का नाम तुम साबत कर सकते हो कि वो कभी जेल नहीं गए, मिटा सकते हो पुलीस के रिकार्ड में जहां चोरों की लिस्ट में उसका नाम लिखा हुआ है, फर्स करो, कल तुम्हारी बीवी को पुलीस टेशन बलाया जाए, और उसको चोरों की लाइन में शिनाख के लिए खड़ा कि आज के बाद तुम उसे कभी नहीं मिलोगे, और उसकी शकल तक भी नहीं देखोगे, मगर डैडी शाम को पार्टी के लिए सब को इन्वाइट कर चुका हूँ, आपकी दोस्तों को भी, तो क्या हुआ, फरान कैंसल कर दो, माफी मांग लो सब से, मगर डैडी मैंने उसे शा की बन चुकी है, आपके बेटे ने भगवान के सामने उसका हाथ थामा है, मगर मैं उसे पहू मानने के लिए तयाद मैं, जब तक मैं जिन्दा हूँ, वो इस घर में नहीं आ सकती, ये मेरा आखरी फैसला है, ठीक, अगर आपको यहीं फैसला है, तो हम या नहीं रहेंगे, वो बद्द्द्दीब कहलाते हैं, जिनके सर से मावाग कसाया उट जाता है, लेकिन ऐसे भी बद्द्द्दीब है, जो मावाग होते हुए उनका प्यार महीं पासकते है, राटे, मेरे लिए लिटे, ये है रीटा की अंकल, मिस्टर ही रलाटे, औरे खुश्वा प्लाटे, तुमसे मिलना चाहती है, वो खड़िये तुम यहाँ कहे रिक्टा मेरी भतीजी है, दरसल मुझे आपसे पहले मिलना चाहिए था लगकी वालों में से उन लेकिन क्या करो, रुपय कमाने के उल्जिन में वक्त ही नहीं मिला सुना है कि आप रंगून में थे, लेकिन किसी दोस्त ने आपको धोखा दे, इसलिए चले आया यकिन कि जी आपकी जगा मैं होता है, तो सब बदला जरूरी है किस बारी मेरे बात तुम्हें है, मैंने कश्मीर में मिला था कि क्या बात है, यह मेरा पराणा दुश्मन है नहीं नहीं टैडी, यह तो रीटा के अंकल है, खराट तो है साथ रशे रीटाड़ी, टैडी, रीटा बहुत अच्छी लड़की है रीटा यह हार कितने का है? चालिस हाजार का हीरो का है सर असंभल के रहना, मुझे हार चुराने के जुर्म में एक साल जेल भेजा गया था साच, सम्हारो साच रीटा, यह क्या कर रहे हूँ? इंट्राक्शन दे रहे हूँ, छूट बोला क्या? पूछ लो अपने तैड़ी से भगवन के लिए चुप रहे जाओ चुप कैसे रहूं चुप के मैने पी ही क्या है? होश अभी तक है बाकी और जरासी ते दे सापी और जरासी और कैसे रहूं चुप के मैने पी ही क्या है? होश अभी तक है बाकी और जरासी ते दे सापी और जरासी और कैसे रहूं चुप के मैने पी ही क्या है? चाइ बाइ। मुद्ट तो की प्यास आज एक जाम बन गई मुद्ट तो की प्यास आज एक जाम बन गई ये खुशी की शाम शाम में इंतकाम बन गई जो बात हम में तुम में थी वा बाताम बन गई और जरा सी देदे साखी और जरा सी कैसे रहू चुप कैसे रहू चुप कैसे रहू चुप कै मैंने पी ही क्या है धो शाभी तेदे भागी और जरा सी देदे साखी और जरा सी और कैसे रहू चुप कै मैंने पी ही क्या है पता है तुम को राज क्या है मेरे इस सुरूर का के इस सुरूर में जरा सा रंग है गुरूर का जो मैंने पी तो क्यों नशा उतर गया हुजूर का और जरा सी देदे सापी और जरा सी कैसे रहूं चुप कैसे रहूं चुप के मैंने पी ही क्या है और जरा सी देदे सापी कैसे रहूं चुप के मैंने पी ही क्या है और जरा सी देदे सापी हर जर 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 ज अचे ले अचे रुटर, बढ़ जाए बढ़ जाए इसक्राना, इसक्राइब किसी को भी शक नहीं हुआ कि मैं तुम्हें विस्की नहीं पानी मिला कोकोगोलर दे रही थी आज़ा सेला हुआ आज़े आज़े आज़ugu आज़ इसक्राइब इसक्राइब हमता मुपवा तुम यहां क्यों आया हो चले जाओ यहां से शराब का खुमार अब तक बाखी है यह खुमार अब नहीं उत्रेगा जिन्दगी भर का रोग है शाम कुछो कुछ भी तुमने किया है उस पर शर्मिनदा नहीं हो क्या कोई भी शरीफ पहु कांदान की इज़त कोई यह रुस्वा नहीं करती इज़त? यह खरीब लोगों की जबान तुमने कहां से सीखी? राजपाल, किसी दौलत मंद, किसी सेट की इज़त कभी रुस्वा नहीं होती इज़त लुटती है एक 200 रुपे महवार कलक की इज़त पिकती है एक लाचार बे सहारा खरीब लड़की की सेट सोहनलाल की इज़त कैसे रुस्वा हो सकती है? जानती है, उस फंक्शन में टैड़ी के सारे दोस्ट, शहर के सब बड़े बड़े लोग मौजूद थे टैड़ी को तो सारी रात नीन नहीं आएगी सच, मुझे खुशी हुई बहुत खुश हो सुनकर कि मेरी वज़े सेट सोहनलाल को सारी रात नीन नहीं आएगी तो मैंने ही मालूम, मैंने जेल में कितनी रातें चाक चाक कर काटी बदले की भावना चीनी होती रहता, जो दूसरों को चलाता है, खुद भी उस आग में चल जाता है यह ख्याल दिल से निकाल दो, और मेरे साथ खर चलो, अपने इंतिकान के जोश में तुम फूल रही हो के तुम मेरी बीवी भी हो नहीं राज, मैं सेट सोहनलाल की बहु रीचा हूँ, जिसने एक साल जेल काटी है और यही मैं दुनिया को बताना चाहती हो क्या बताना चाहती हो, तुम एक बेवाफा बीवी हो, एक बेहाया बहु हो, समाज और सुसाइटी के नाम पर एक बद्नुमा धबा हो तुम यह चाहती हो जिदर से तुम गुजरो, जिस रास्ते पर तुम चलो, लोग तुम पर उंग्या उठ रहें और कहें हाँ, और कहें कि यह है सेट सोहनलार की बहु, अब जब मैं यह सुनती हो, तो मेरे दिल के किसी कौने में आग उगलता हुआ तुफान धबने लगता है, मुझे ऐसा लगता है, जैसे मैंने अपनी भूग से बलगती मा को एक रोटी का टुकड़ा दे दिया हो, मुझे क्या यही कुसूर है मेरा? और फिर कभी धर मताना? इंदू, तुम? नहीं राज, मैं तुम्हें और नहीं पिने दूँ मैं तुम्हारे प्यार का, तुम्हारी दोस्ती का करस्तार हूँ तुम जानती हो, मैं तुमसे प्यार नहीं करता इंदू, क्यों जानबूज के अपने आपको धोका दे रहे हूँ? किसी को अपना बनाकर धोका देने से खुद धोका खालेना अच्छा है हो सकता है, यह धोका कभी हकीकत बन जाए तुम अन्होनी बात सूच रही हो रीता तुम्हें धोका देगी यह बात कभी तुम्हारे लिए अन्होनी थी मगर आज ठीक है अगर उसकी यही तमन्ना है तो यही सही चलो चले इसे गारी तक पहुँचा दो जी अगर जो उनकी तमन्ना है बरबाद हूजा तो ऐ दिल मुहाबत पिसमत बना दे तडप आरू तडप कर अभी जान दे दे यू मरते हैं मर जाने वाले दिखा दे जो उनकी तमन्ना है बरबाद हूजा ना उनका तबसुम तेरे वास्ते हैं ना उनका तबसुम तेरे वास्ते हैं ना तेरे लिए उनकी जुलबों के साएं तु बेयास फिर क्यों जिये जा रहा हैं तु बेयास फिर क्यों जिये जा रहा हैं जवानी में ये जिन्दगानी लुटा दे जो उनकी तमन्ना है बरबाद हूजा सितम या करम हुसन वालों के मरजी सितम या करम हुसन वालों के मरजी यही सोच कर कोई शिक्वा न करना सितम गल सलामत रहे हुसन तेरा यही उस कमिटने से पहले दुआ दा जो उनकी तमन्ना है बरबाद हूजा बरबाद हूजा क्लिक जचिए। टूरे व्योटा अधिए नहींगे क्या बात है रेटा किस सोच में हूँ जी कुछ नहीं कोई बार तो जरूर है जिस तरह उदास बैटी हो तब ये तो ठीक है ना मैं बिल्कुल ठीक हूँ तुम जरूर मुझसे कुछ छुपा रही हो आप से मैं जानता हूँ बात क्या है राज दिन बर तुम्हारा पीछा करता रहा था तुमस्ते मुझसे मुझसे नफरत करती हो आपको शुभा है रिटा औरत के दिल बड़ा कोमल होता है वो खुद मिट जाती है किसको मिटा नहीं सकती इसलिए डरता हूँ के किस पात का डर डरता हूँ कई महबत पर इंतकाम पर काबू नपा ले यह वक्त बड़ा नाजो के रिटा तुम्हारी एक कमजोर निगा हमारे सारे खेल को चौपट कर सकती घबराये नहीं वो निगार आज को कभी नहीं मिलेगी सेर जी मैंने आपका नमक खाया है मैं तो आपके फाइदे की सोचूंगा याद है रीटा को रास्ते से हटाने के लिए आप चार लाग रुपया खरच करने के लिए तैयार होगे थे मैंने इस सारा इंतजाम एक लाग रुपय में कर लिया आए ना रहेगा पांस ना बजे की बासरी तुम्हारी सब बातें बांस की तरह खोग लिए तुमसे कुछ नहीं होगा अब मुझे ही कुछ करना पड़े नहीं नहीं सेट जी आप जरा जरा से काम की लिए कश्ट करेंगे लानत है मुझ पर एक खुबसूरा चेरे कर तो जमेला है आज रात को ऐसा चकर चला देता हूं कि चेरा खुबसूरत ही नहीं रहेगा तो वास साथ के बारा बजे तक सब काम ठीक हो जाना चाहिए सुने की ये लोग एक बजे की फ्लाइट के सिंगापूर के टिकेट ये पासपूर और ये वहां के बैंक नवे हजार रुपय का ड्राफ्ट और ये है कस हजार रुपया कैश एडवान्स असलिया सेट सब काम ठीक हो जाना चाहिए घबराव मत सेट मुझे भी एक पुराना हिसाब चुकाना है ये लो अगर इसकी जरूर पड़े तो इससे भी काम ले लेना चलेगा स्नेकी का ड़सा पानी भी नहीं मानता सेट हुहुहुहुहुह हुहुहुहुह हमारा जितलाओ हाप्टी आनवट इस सलाना फंक्शन चे उपर ये केक हमारी तरफ से दोपा पेश किया जाए जीटा देवी ने ऐसे बहुत से केकों की खुबशूर्ती खराब कि हो गी ये केक उन सब केकों का इंतकाम देगा जब रीटा देवी के हाथ से ये छुरी इस केक पे चलेगी तो बलून भटेगा और रीटा देवी का चेहरा वाह! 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 क्या लग रही हो? ऐसा लगता है कि चादवी का चान मेकप रूम में मेकप कर रहा है फोब बोर मत कर शोका चाइम हो गया वाह! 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 प्यारी थेलो प्यारी! कोना भे ये सारे पदर कोना है? इस लंगूर को बंग कर दो! हां! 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 ये अखें बहुत खुबचूरत हैं इनहोंने बहुत कुछ देखिया, मगर कुछ नहीं दिखा ये होथ बहुत खुबचूरत है बंध Agrot कितने अच्छे लगते अगर ये होट खुले तो इसका मुवी खुल जाएगा चलिए स्टेज पे, आपके बगार मैं तो सुई रहे मैं फिर सोई, ऐसा कोई मैं फिर सोई, ऐसा कोई होगा कहां, जो समझे जुआ, मेरी आपकी मैं फिर सोई, ऐसा कोई होगा कहां, जो समझे जुआ, मेरी आपकी मैं फिर सोई लाओग मैं फिर सोई आपकी मैं फिर नवे मैं मैं तो आपकी मैं देए रात गाते हुए, गंगनाते हुए, बेट जाएगे यूँ, मुस्कुराते हुए रात गाते हुए, गंगनाते हुए, बेट जाएगे यूँ, मुस्कुराते हुए सुछा का समा, पुछेगा कहां, गए महमां, जो कल थे यहां मैं फिल सोई, ऐसा कोई, होगा कहां, जो समझे जुआ, मेरी आखों की मैं फिल सोई मैं फिल सोई कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो वाएगे कर दो आज थंके गजर दे रहा है खबर और कौन जाने इधर आई ना सहर आज थंके गजर दे रहा है खबर और कौन जाने इधर आई ना सहर किसको पता जिन्दगी है क्या तूट ही गया सांसी तो था मैं फिल सोई ऐसा होई होगा कहां जो समझे दुआ मेरी आखों की मैं फिल सोई कर दो प्रचल को पत्रष किसंदगी अजर आई बों भी जब खोई है कि अबर भाण जो थे रहा दो बहा है कि अबर बहा है कि अबर और बहा है सेथीरा लाल जी, इस शुब घड़ी में अब देर मत की थी, जीता के हाथ ते केप कटवा के, सुब का मूम ही था की थी शर्या केक मत कटए रिटा देवी, केक काटिये, मत काटिये चेक, केक काटना पर दिए में कटो, केक काटना ही पड़ेगा जुम्हें अपणायग। जुम्हें काटना हूं। कि परिदाना प्रप्तुराषीती जाहिए। कि अपणायग। अपाटना हूं। शुम्हें की, सब रास पाशेक्या, तुम रुरा अरको सम्हालो, मैं जातुशेचाद। झाल जूँ झाल झाल प्ट पाच्चो अबर्दान, आगे पनी कोश्मत करना प्रुच्चो वान अग्वली सौरावी प्रुच्फ रफ पनी कोश दमत औरुच्चो बच्छ वाने कोश्मत चर्दो ओदे तव Immer remark!" चर्दो चर्दोर चर्दोग है उरीा चराए। त forgotten! दवार प्टट, पाचि प्रॉप फैंड, प्रॉपर। पाचिपा, पाचिः पाचिए। पाथ। अब तुस्तने के कड़ डंग से नहीं बच साथ जिस हुसन पे तुई जराती ती जिस चेहरे पे तुझे नास ना ये हुसन रहेगा ना ये चेहरा रहेगा करति है लाइ दान करॉ दाव दाव जिए टो में किस्तार कर रो तो यह तो में नहीं समझता हूं सेर्जी के राज बेकिसम्ट है लेकिन अगर वो कुछ बताएगा नहीं तो मैं क्या कर सकता हूँ उसका कॉपरेट करना बहुत जरूरी है ये तुम क्या कर रहे हो बेटा किसी का खून अपने सर पर ले रहे हो अगर तुम्हे कुछ हो गया तो नहीं नहीं बेटा तुमने सच-च्छ क्युन्हे कह देती कहो उने कि खून तुमने नहीं किया उन मैं नहीं किया तैड़ी तुम जुट कहते हो तुम जान बूच कर मुझे मैं जान बूच कर यह खून अपने सर पर ले रहा क्योंकि में समझता हूं कि एक बाप की दॉलेत में ही बेटे का हिस् werde बेलके बाप के हर अच्छे और बुरे करम में भी उसका हिस्सा होता है हमें रीता का बाद बढ़ा खर्शका है अगर मेरी जान जाने से हमारी भूल सबब सकती है अगर मेरे फांसी पर चड़ जाने से हमारे गुनाहों का वो जलका हो सकता है अगर मेरी महुच शरीता को एक नई जंदगी मिल सकती है तो मेरा मर जाने ही अच्छा है पीटा मिस्टर राजपाल पुलिस की रिपोर्ट के मताबक तुमने अकबाल किया है कि चौर्दा दिसंबर की रात को बारा बच कर पच्चीस मिनिट पर कैसी नौर जिपशियाना में सनेकी नाम के एक आदमी पर तुमने गुली चलाई जिसकी वज़े से मौका वारदात पर ही उसकी मौत हो गए अदालत ये जानना चाहती है कि ये बयान तुमने किसी मच्जूरी या दबाव से तो नहीं दिया जी नहीं मैंने ये बयान अपनी मर्जी से और अपने होश हवास में दिया है और मैं अतरार करता हूँ इस आदमी पर गोली मैंने चलाई ये जूट है मी लाड बैले स्ट्रिक्ट एक्सपर्ट की रिपोर्ट के मुताबिक जिस रिवालवर से गोली चली उस पर मुफ्तलिफ हाथों के निशान जिस पर कुछ निशान रिता देवी के हाथों के जिसे राजपाल ने अपने हाथों से मिटाने की कोशिश की साफ जाहरामी लाड गोली चलने के बाद रिवानवर चीनी गई सिर्फ इस लिए के कातिल का जुर्म अपने सर पर ने लिया जाए ये गलत है मैं किसी का जुर्म अपने सर पर नहीं ले रहा हूँ मैं कातिल एक बार नहीं, पचास बार नहीं सब बार कहुँगा कि मैं कातिल हूँ और मेरे सिवा कोई नहीं इसकी सजा मुझे मिलनी ही चाहिए यह जूट है, बिल्कुल जूट है क्या कर लो कुली मैंने चलाई थी कातिल मैं हूँ आपको जो कुछ कहना है विटनिस बख्ष ने आखे कहिए बैट जा लिटा उंकल छोड़ देजे मझे तुम बैट जा लिटा यूर राजपाल की बीवी हूँ मैंने राज से शादी की इसलिए नहीं कि मैं उसे प्यार करती थी इसलिए कि मैं उस खानदान की इजट नीलाम करना चाहती थी जिसने कभी मेरी इजट का मजाग उड़ाया था मैंने राज से पयार जटाया क्योंकि मैं उसके डैड़ी से बदल्ला लेना चाहती थी लेकिन मा लॉर्ड राज सच मुझे मुझे प्यार करता था उसने अपने डैडी के मर्जी के खिलाफ मुझसे शादी की मेरे लिए अपने खानदान के नाम इस्जत शोहरत तक ही परवाना की राज आज भी मुझसे प्यार करता है और यही वज़ा है कि वो जान बूच कर मेरा जुर्म अप्जे सर ले रहा है अज़े थे हैं कि गोली मैंने चलाई थे कातल मैं हूँ राज बेकुसूर है बिलकुल बेकुसूर है बिलकुल जूट रिचा बस बना मत करो अधाला से खदू जो कुछ तुमने कहा घलत है नहीं अपकल वो बेगुना है प्ये सेव है प्ये सेव है सुहनलाल हमारा दुष्मन है राजपाल भी हमारा दुष्मन को किसका बेटा है नहीं आप वो सिर्फ राज है मेरा राज है Mr. Mayor Your Honor, रीता राजपाल की पत्नी है पती पत्नी में जजबाती रिष्टा होता है मगर कानून जजबात पर नहीं वाकियात की रोष्टे में इंसाब करता है इसलिए नीटा देवी के बियानात को कोई अहमेत नहीं दी जा सकोई Why it is noted Case is adjourned for the day राज के बगेर वो घर घर नहीं रहा एक अजीब सननाटा है वहाँ दीवारे में जैसे पूछ रही हूँ कि राज कहाँ है कहाँ छोड़ाए हो से तुम नहीं जानती बेटर राज इतना से था जब इसकी मा मर गए थी मैंने आज तक उसे मा की कमी मासस होने नहीं थी उसने जो मांगा जो जा ना कर दिया उसके हर्से पूरी की लेकिन मुझे मालुख होता कि वो मेरी एक ना की मुझे इतनी बड़ी सदा देगा तो मैं उसकी ये जिद्धी पूरी कर देता माफी मांग देता तुम से एक अर्मान था राज की शादी हो पहु आई सुने घर में बहारा जाए मुझे बबकिस्मती मेरे घर में लक्षमी आई और मैंने उसे ठुकरा दे तुम देवी हो बेटा जो मेरे गुनाँ माफ कर दिये तुमे लेकिन भगवान इस गुनागाए को सदा दे रहा है मैंने तुम से तुम्हारी मा को चींग लिए आज वो मुझ से मेरा बेटा चींग रहा है ऐसा लगता है कि आज में अपना सब कुछ रुटा आया ना मालूम दिल क्यों कहता है कि राज हम से हमेशे के लिए रूट किया है अब वो कभी वाकस नहीं आएगा चलो बेटा तुम हमारे घर की बहू को चलो अपना घर संबाल ले माफ कर तो इसको ना घर को तुम भारे कद्वों से घर में रोशनी आजाएगी बेटा हो सकता है भागवान हमारी सुन्दित और आज हमें वापस मिल जाएगा ये मेरी माव तुम यहां बेटो में वी आता हूँ ये लाव से तुम ये लाव से तुम ये लाव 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 आ ये लाव ये लाव ये लाव इसे लडकी को देखाई तुम्हे? कौन लडकी? जो ये तस्वीर लेकर आया थी ये तो मेरे पास थी क्या मतलब? ये तुम्हारे पास कैस है? यह तो बच्पन से ही मेरे पास है, मेरी और मेरी माँ की तस्वीर यानि ये तुम और तुमारी माँ? हाँ, लेकिन बात क्या है? बात यह है कि जिसम इतने दुनों से ढूर रहा था वो, और तुम हो, तुम, मेरी बेटी, मेरी बेटी मेरी, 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 मेर मैं मैं 1964 के रात एरपोर्ट से जो समंगलर पुलिस के हाथों से भाग निकला था ओं मैं हूँ मैं इस जूम करता हूँ और ये भी इक्रार करता हूँ कि स्नेकी पर गोली मैंने चलाई जिस रिवाल्वर चे स्नेकी का खुन हुआ उसके गोले पर सिर्फ मेरी मुल्यों के निशान है अपनी सफाय में सिर्व इतना कहना चाहता हूँ कि अगर मैं उस वक्त गोली नचलाता तो रिटा की जान खत्रे में थी मैंने एक मासून जान बचाने के खातिर गोली चलाई अगर अगर आदलत मुझे सजा का ख़तार समझती है तो मैं सजा भूगदने के लिए तैयार हूँ मुकद्बे की नौईयत और हालाच की रोशनी में आदलत हिरालाल को स्नेकी के गतल के जर्म से ही न region में बाइजब करती है मगर हीरस मगल करने के जर्म में एक साल कैद बामुषक Indra ह controller Puis और वीस अदार जर्मान की सजा ले सजा देती है जर्माना आदा नहोने की सूरत में काैद की मियाद दो साल होगी तो रोती क glitter ये सजा तुम है अपनी क्रोषित है अफिती तो खुशनसीब है, तुझे राज जैसा पती मिला, शादी के बाद बेटी को माबाप कर नहीं, पती का प्यार चाहिए राज, दुनिया में मेरा जो कुछ है, मैं तुम्हे सौंप रहा हूँ, इसने जो कुछ किया, उसका जिम्मेदार मैं हूँ, उस जगत मुझे मज़े माफ कर देना मुझे शर्मिन दना कीजिए सौनलाल हीराल, मैंने तुम्हे बहुत तक्लिफ दी, मुझे माफ करना जहां 20 साल दोस्ती के नजर की है, वहां एक साल और से ही अब हम सिर्फ दोस्ती नहीं, रिष्टदार भी है यह तुम्हें नहीं मानता सौनलाल, जब तक तुम्हारे गर एक बच्चा नहीं होता जो तुम्हें दादा कहे और मुझे नाना कहे पत्त हम रिष्टदार नहीं हुए लिष्टार नहीं हुए